नई दिल्ली से जांसी की तरफ आ रही दो दो चार एक छे आंतरा एक्सप्रेस जब गवालियर पहुँची तो उसके कोच में आग लग गई गटना बाद पूरी ट्रेन में हड़कम मच गया ततकल सूचना मिलते ही दमकल्ब मौके पर पहुँची और आग पर काबू पाया इस गटना में सभी आतरी पूरी तरह सुरक्षित बताए जा रहे हैं गटना सोंबार की सुबह करीब 11 बजे की है जब दिल्ली से विसाखा पटनम जा रही 22,416 आंधरा एक्सप्रेस कवालियर गनेजदी पहुँची थी कि तब ही ट्रेन की AC कोच B6 में अचानक आग लग गई इसके बाद यातरियों ने चैन पुलिंग करके ट्रेन को बिर्ला नगर रेल बेस्टेशन पर रुख दिया और अपनी जान बचाते हुए सभी यातरी नीचे उतराए देखते ही देखते रेल के दो कोचों से आग की लप्टे उठने लगी इसके बाद मौके पर पहुँचे अगनी समक इंजन और दमकल की मदद से आग पर काबू पाया गया इस घटना में किसी यातरी के किसी प्रकार की नुकसान की खबर नहीं है बाद में रेल प्रिशाशन द्वारा दो भोग्यों की जगे नई भोग्या लगा कर ट्रेन को रबाना किया गया गटना की बज़ें से काफी देर तक रेल आवा गमन बादित रहा नीज बीके के लिए गवालियर से वीरो रिपोर्ट